सो सिग्मा के एक स्टेप उपर जाने से आती है डेल्टा वेरियांट यह है फ्रॉंक्स डेल्टा कॉम्पैक्ट हैजबेक एंड प्रीमियम SUV लुक्स वाइस देखेंगे तो अगर हम टॉप से देखेंगे रूफ रिल्स के साथ नीचे में आपको मिलती है वाइड बंपर्स, SUV लुक्स वाला क्रोम गिल्स विद कनेक्टेट पार्किंग एंड इंडिकेटर लाइट्स, प्रोजेक्टर हेड्लेम्स विद यलो लाइट्स, फ्रंट स्किट प्लेट्स तो सिग्मा डेल्टा का लुक्स जो है फ्रंट का सेम आपको मिलता है, अब साइड लुक्स की एक बात करते हैं, तो साइड लुक्स भी इसकी बहुत ही अच्छी है, थोड़ी सी बड़ी दिख रही है आपको गाड़ी क्योंकि वाके में बड़ी है तो रुजट लुक्स के लिए अंडर क्लाइडिंग दिया है टायर के उपर और पूरा फ्रंट टू रियर, 16 इंच का विल्स मिलेगा विल्ल कैप के साथ, बॉडी कलर मिरर्स विट इंडिकेटर्स ये नया है, सिग्मा में नहीं आती है, डेल्टा में आपको मिलेगी, बॉ सारी सिग्मा डेल्टा दोनों में ही आपको मिलेगी, पर यहाँ पे आपको मिलती है पार्सल ट्रे, बूट स्पेस 308 लेटर का जो की ज़्यादा आपको स्पेस मिलता है, समान रखने के लिए आपको अच्छा रहेगा, 6040 का स्प्रिट सेट ऑप्शन भी है, तीन हैड्रेस भी है, यहाँ पे देखिए मिडिल हेड्रेस और यह साइड साइड हेड्रेस, इसके साथ असिस्ट्री 40 है, अगर फोल्ड कर देंगे, तो आप स्पेस गाड़ी का ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, यहाँ पे आपको स्पेर विल भी मिलती है, सो रियर में अपग्रेट आपको पार्सल ट्रे मिलती है, डेल्टा में, जो कि सिग्मा में नहीं आता है, रियर स्कीट प्लेट से जो गाड़ी को रजट और SUV वाला फील भी देता, तो देखिए इंडिकेटर्स अकर मैं जला दूँ, तो बहुत ही गाड़ी की जो लुक्स से बढ़ जाती है, बहुत अट्र ग्रैंड विटारा का भी जो इंटिरियर लुक्स है, वो आपको फ्रॉंक्स जैसा ही लगेगा, क्योंकि दोनों ही गाड़ी SUV है, ये कॉम्पक्ट हैजबेक में है और थोड़ी सी वो बिग SUV बोल सकते हैं ग्रैंड विटारा को, और वाके में ग्रैंड विटारा भी बहुत अच्छी कार है, तो चली इसकी फीचर्स आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको मिल रहा है, अच्छी ची फीचर्स है, नोटीस करिएगा, टस्क्रीन मिल रहा है 7 इंच का, यहाँ पर देखिए, मैट फिनिस, थोड़ा सा, सिल्वर रेसरेंट्स, बोडेक्स, ब्लैक, तो यह सिग्मा डिल्टा का जो लुक से सेम है, पर यहाँ पर एक्स्ट्रा में आपको 7 इंच का टस्क्रीन फ्रेम के साथ मिलती है, और यहाँ पर, फुल्ली अप्ग्रेड़ेट टस्क्रीन है, स्मार्ट प्रो है, सारे फंक्शन है, एपल, कार प्ले, अंडर अटो, सारे इसमें काम करेंगे पर इसमें rear camera नहीं अगर मैं back gear करता हूं तो camera नहीं जलेगी पर parking sensor असिस्ट करेगी rear camera आप इन बिल्ड वारे लगा सकते हैं जो साड़े साथ जार कपड़ेगा auto climate AC, cup holders, mobile charger, chrome वाली gear knob ये सब सारी चीज़ आपको मिलेंगे armrest नहीं आती है और यहाँ पर मिलता है tilt steering, audio control के साथ नीचे flat mode है जो की थोड़ा सा जो पकड़ने में थोड़ा सा grip लगता है driving के time में यहाँ पर wallet अखने के लिए दिया गया है hood opening, petrol filling के लिए सारे चीज़ दिये गया है चारो door में bottle holders भी है और गाड़ी चलाने में भाई बहुती comfortable और easy drive है अब rear की बात करें तो rear में आपको सारा चीज़ से मिलता है क्योंकि यहाँ पे भी आपको matching interiors, rear power windows, rear doors में bottle holders और rear door में आपको speakers भी मिलता है यहाँ पे आप देख सकते हैं wheel caps रखी हुई चारो tires के लिए क्योंकि यह new car है और पीछे बैटके आगे का जो looks है वो भी बहुती प्यारा और attractive wild वाला SUV looks है गाड़ी का तो गाड़ी बहुत अच्छी है आपको 8.5 lakhs में गाड़ी आपको मिल जागी और इसके उपर में आती है delta plus विरेंड उसमें भी कुछ नहीं नहीं features है वो मैं already इसमें video में डाला हूँ आप उसको भी देख सकते हैं अब इसका engine का अगर मैं बात कुनों तो इसको जे engine है 1.2 liter का engine option मिलता है वही सेम जो sigma delta delta plus का engine सेम है 1.2 liter dual jet dual VVT 20 plus का average K series engine all aluminum engine है और ये BS6 के साथ आती है जो कि आपको less noise मिलेगी जादा power जादा torque भी आपको मिलेगा 66 kilowatt का मिलेगा पर अभी की जो engine जो भी आरी देखी नीच अगर आप offroading भी करते हैं तो engine में कोई भी damage नहीं आएगी तो best in class SUV जरूर गाड़ी देखे और trial करे और मुझे बताए गाड़ी आपको कैसी लगी ठाए